बच्ची को उठा कर लाए, थोड़ा पैसा मिलेगा सोच कर हमें लाले चाया, अरे बापरे, उठा किड्नेपर का टैग लग गया, अब ये सब छोड़ो भईया, एक काम करते हैं, इस बच्चे के घर जाकर इस बच्चे को दे देते हैं, वो जितना भी पैसा देंगे, उससे पांच कैप खरीद कर सेटल हो जाते हैं, अब बस, इस कन्फ्यूजन को मैं सहे नहीं पा रहा हूँ भीया, वैसे ही मैं बहुत बड़े प्रॉब्लम में हूँ, तुझे बदा क्या प्यार करता है, क्या भीया, ऐसा बोल रहे हो, मैं सच में प्यार कर रहा हूँ, सच में प्यार करता है, तो कौन है वो लड़की, मैं बोलूगा तो आप बुरा मान जाओगे, उस दिन पार्क में, ये चीची भाया, वो नहीं, तो फिर, कौन है, वो अपनी, सुबा लक्षम भाया, ऐसे सीरियसली मत देखो, मैं सीरियसली उससे प्यार करता हूँ, ध्यान से सुनलावा, मैं सुबा लक्षमी को तब से जानता हूँ, जब हम छोटे थे, वो सच में बहुत संसकारी लड़की है, तुझ जैसे टपूरी के साथ उसकी नहीं जमेगी, मुझ जैसे अच्छे को दे देंगे, तो हमारे पास पैसे आएंगे न, उससे मेरी लाइफ सेट हो जाएगी, क्या हुआ भाया, बेटा अब अपनी नया खुदी पार लगा ले, भाया, देखो लव, तुम और वो एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हो, तुम सच में उन्हें बहुत सपोर् कर सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, उन्हें हर कदम पर तुम मदद करें, तुम टपोरी तो हो, लेकिन प्यार करेक्ट, करेक्ट, सुबालक्षमी, इतना सब कुछ बोल दिया, लेकिन जो बोलना था, वो तो बोला ही नहीं, मैं छोटे गाव से हूँ, मुझे शर् एक चाहे देना क्यूं काका, बच्चे के बारे में कुछ पता चला? उसे ढून तो रहें, लेकिन जो भी कोशिश कर रहे हैं, सब बेकार हो रही है बच्चा मिले तो मुझे भी जरूर बताना काका, क्योंकि मुझे डर है कि वो लोग उस बच्चे को मार न डाले ऐसा नहीं होगा, नजाने कौन है वो लोग जो हम सब को इतनी तकलीद दे रहें जब से वो बच्चा गुम हुआ है, उसकी मा के हालत बहुत ही खराब है, अनका एक निवाला तक उसने मुझे में डाला पता ने क्यों भगवान भी अच्छे लोगों को ही कश्ट देते हैं हम क्या कर सकते हैं काका, अगर उस बच्चे को मिलना है तो उपर वाला ही कुछ कर सकता है हे लव, हाँ बच्चे के घर से इंक्वारी करके आ रहा हूँ, तु बच्चे को तयार कर, मैं अभी घर आ रहा हूँ वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं हम लोगों कोई प्रॉब्लम नहीं होगी चलो डीक है भाईया अब वो 25 लाग की बाद कन्फाम है ना कन्फाम है तु जल्दी से बच्चे को तयार कर मैं अभी पहुंच रहा हूँ तकिड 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 ता हे अरे 25 लाग रुपया रहा ह पाइसा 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 अरे बनकार बनकार झाव नकिया आपने अब आध्या डांस के आपने अब आधादालेगा क्या तेरी तो तुझे कैसे मारो तू मेरा बैरर चेक जोह है छोटो बच्चे रुक यार ऐसे क्यों हो रहा है तु मुझे आइस्क्रीम चाहिए आइस्क्रीम चाहिए कुशल अंकल को फोन करता हूँ वो हाते समय ले आएंगे मुझे अभी चाहिए नहीं तो मैं जोर-जोर से रहूँगा अब मत रोना हाँ मीडिया वालों को मेरा नमस्कार मेरा पोता लव कुमार जिसकी उम्र दस साल है वो मंदिर के सामने खेलते-खेलते कहीं गुम हो गया है जो भी हमें उसका पता बताएगा मैं जिन्दगी भर के लिए उस इंसान का एसान मंद रहूंगा उसे 25 लाग का इनाम भी दूँगा हमारी पुलिस उसे पूरे शेयर में ढून रही है जल्दी हम उसका पता लगा लेंगे और उसके लिए हमें आप मीडिया वालों का सयोग चाहिए हाई गुड मॉनिंग हैदरबाद आप सुन रहे हैं एफम एफम का मतलब रेडियो सिटी 91.1 आशेयर की हॉट न्यूज है किड्नैप्स आपको बता दे प्यारे मास्तूम और नादान बच्चों को टार्गेट करके उनकी जिन्दगी के साथ खेला जा रहा है रिसेंट न्यूज इज लवकुमा नाम का दस साल का बच्चा मिल नहीं रहा अब वो कहीं गुम हो गया है या किड्नैप हो गया है ये कहा नहीं जा सकता बच्चे के बारे में पता चलने पर रेडियो सिटी को समस कीजिए सिटी स्पेस आपका नाम लेकर 56060 पर समस आप अपने बच्चों बर थोड़ा ज्यादा ध्यान दीजिए और उन्हें अकेल आप कहीं मत जाने दीजिए सुनते रहिए FM, FM का मतलब रेडियो सिटी 91.1 सर, सर, आर क्लोज होने का टाइम हो गया, उठिया ना सर, सर, क्या हुआ, सर, ये ज्यादा पीके आउट हो गया है, ये कौन सी नहीं बात है, क्या इन्होंने बिल पे किया, दिया, और टीप भी दिया, सर, ब्रिंकर कह बाले को फोन करो, वो इसे ले जाएगा, टीप भी ले गया, कंजूस कहीं का, हेलो भीया, ओके, टू मिनिट्स मैं आता हूँ, हो दिया, टीप गजी शुछ भीया, ये, वो दो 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 दो, और बिल भीया, आता है, और बिल भी अरा, और भीया, उे जाएगा, इसे ले अन्होंने बिल, भीया, तो भीया, दो दो बुम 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 चिकान बुम नमस्य भाया मेरा पैसेंजर का है अंदर है अंदर है अधर पैसेंजर है याई लव यू तू अब उतारने के चड़ी नहीं गाड़ी प्रिपेड है प्लेस और फेर कंफर्म होने के बाद ही इंकमिंग और आउट गोइंग होगा इसलिए तेरा पेमें तो मैं दे दूगा या इस थाजन रुपीज तेक दिस अनजाओ दे चेंज लेकेन ये तो पांसो है बड़ चलेगा चलो अरे चलिए अरे सिधर बेटो मां सिधर होने है अलो वीजे बार एंड रेस्टरांट ओकी टू मिनिट्ट्ट्ट्ट्ट् अरे तो अरे तुम्हें उतारूंगा ओके या फर्स्ट मुझे उतार देना यह चुप लास्ट में चर्थार कहता है कि फर्स्ट उत्रेंगा अलो मास्टर कब चड़ा वो पॉंट नहीं है कितने चड़ी वो पॉंट है मैंने फुल कंट्री चुप आया पहले मुझे ड्रॉप करना इतारूंग पीते और इसे ओर्डर करते हो मेरी तरह कास्ली प्यों फिर ओर्डर करो तो पता लगेगा यह फर्स्ट मुझे उतादेना प्लीज इसे में प्लिग ड्रॉप कितनी स्पीड में चल रहा बाई सिक्स्टी है बह्या सिक्स्टी कि कोई च्पीड होती का बच्चा संजा बडे बैठे या पेच्छा स्पीड में अहां बैए 70 मैं कहता हूं 220 वे लगाने तो एक्सिन्ट हुए सुन राइविंग मुझे दे अपने टीपे चलते हैं जो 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 ए अरे तुम मुझे दे ने चलाता हूं यह पकाद आजा इदा आजा इस वह बाइज नो रखो अरे आगी देखो गाड़ी है अरे क्या करें हो समबलके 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 आज एकारी लगारी यह मेरी रोजी रोघी है इसका कहते है असले डावी ठाव को है हाँ यह क्या करें हो अरे आभी बहार निकलो मेरी गाड़ी खारब जागी चलो वहाँ वहा बयारा कहीं का अरे सेज्वां चत्मिया यहां पर कब लगी हमां अबल नंबर फोर में बेवडा कहा है हां है अधालो भाया बहा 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 यहा यह ये क्या ये तो बिल्कुल मेरी कारबन कॉपी है दुनिया में एक जैसे साथ लोग होते हैं ये बात तो मैंने सुनी थी ये भी उने में से एक हो है क्या फरक पड़ता है ये पीने के लिए पैदा हुआ है मैं उतारने के लिए पैदा हुआ हूँ भाईया अरे कहां जाना है ये अंधेरा अंधेरे से मिलने तक वो सुरज से सुभा होने तक हैं मुझे किसी सेफ प्लेस पर ले चलो सेफ प्लेस, अब ही इसे सेफ प्लेस के लिए कहां लेकर जाओं सर पकड़ लिया क्या हुआ भाई तुम कौन हो बिल्कुल मेरी तरह दिखते हो हां मैं तुम्हारी तरह तुम मेरी तरह दिखते हो तो क्या हुआ तुम्हारे फादर का नाम क्या है नरसीमाचारी क्यों चारी है पर मैं तो मैं तो नाइडू हूँ फिर हम दोनो फूड रिलेशन और बलड रिल सत्त फिल्म में दो अमिता बैच्चन नहीं हैं, उनमें रिलेशन था क्या? इतना ही नहीं, एक और पुरानी फिल्म में बोल राधा बोल, उसमें दो-दो रिशी गपुर हैं, उनमें रिलेशन था करेक्ट है, हाँ, बाइद वे मेरा नाम कुशाल है, आइम प्रेम कुमार, स् मुझे मैं ही लाया हूँ ओके बापरे अभी आता हुए चाचा सुप्रभाद कौन है रहे तु अर सुवा सुवा यहां पर क्या कर रहा है चे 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 बेवड़े पी कर बड़ी बाते करते हैं यह तुमने प्रूव कर दिया चाचा मुझे बेवड़ा कहता है तु कौन है यह पहले पता चाचा कल रात को तुम फुल पी कर टाइट थे तो मैंने तो तुम्हारा एड्रस क्या है भाई नाइट टेम में और डे टेम में बस्ट आप पार्क में तुम्हें इस तरह से रास्ते में नहीं बचलगना चाहिए यह देखो यह है में अकेला रहता हूं यहाँ पर आउट हाउस खाली है आकर रहा है उसमें आओ तैंक्स बोलने की जद्दी मैं भाड़ा नहीं भर सकते हैं भाड़ा कोन मांग रहा है फ्री ओ उस हालत में एसी रूम कमिट कर दिया रहा है देखो बाबू कमिट्मेंट्स आरे कैंसर रेंट दस अजार रूपए अच्छा बीस अजार की बाद चोड़िये रीस रूपए भी नहीं है पीने के बाद बोलते हैं आओ उतरने के बाद बोलते हैं यह कोई धर्मशाला है क्या फ्री में रहने के लिए आहाँ मैं तुम अभी तो अंदर गई थे ना तो फिर बात रूम तो निकल के कैसे और है अ diye pagina मैं याने आँ हो वा के इतनी सी बात है यह पैसे रफ लो उसे जाके दे दो यह ले लो तुम दोनों इतना सेम कैसे दिख रहे हो मेरे डैडी के डैडी के डैडी के दादा जी और उसके डैडी के डैडी के डैडी के नाना जी दोनों सेम दिखते हैं इसलिए तुम दोनों की मा तो एक है ना नहीं, एक ही टैप के नीचे हमने पानी प्याओं, इसलिए हम दोनों की शकले मिलती हैं, लू का पट्ठा पता नहीं, एक ही टैप का पानी, इसलिए से हम, भाया, इस रूम क्यों लगता है आपको बहुत जरुद है, क्यों बोलो, मुझे एक लड़की चाहिए, लड़की, भ मेरा मतलब था कि मुझे प्यार करके शादी करने के लिए एक लड़की चाहिए, अरे यार, असली मैटर बताओ, वो एक लंबी कहानी है, ओ, फ्लाश बैक, तो फिर एक मिनिट, अब बोलो, भाया, जब मैं चोटा था तब ही मेरे ममी पापा गुजर गय, उस समय, मेरी नान मानी की तबियत भी बहुत खराब थी, उन्हें डर था कि मैं कहीं दरदर ना भटकू, अरे सुम्बू, मेरा वक्त हो चुका है, माजी आपको कुछ नहीं होगा, मेरी एक आखरी ख्वाईश है, तू पूरी करेगा, बोलो माजी, अपनी बैटी सुबालक्षमी की शादी मे मैंने अपनी माजी से वादा किया है, तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी, वो बात नहीं अंकल, मेरी बात दूसरे सुन लो, हम इजज़त के लिए जिन्दगी दाव पड़ागाते हैं, बात इज़त पर आई तो मैं कभी किसी के नहीं सुनता, सिर्फ फैसला सुनाता ह और मेरा फैसला है, तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी, अंकल, मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपकी पसंद की लड़की से नहीं, जो लड़की मुझे पसंद आएगी, मैं उसी से शादी करूँगा, मुझे ढूनने की कोशिश मत करना, प्लीज, मैं हैतरा बात चा रह है, इस शेहर में ऐसी कोई लड़की मिलेगी, मिलेगी, तुम्हें अब हैदराबाद की लड़कियों के बारे में क्या क्या बताओ, भाईया, तेरी इस जन्न में शादी नहीं होगी, अरे, तुझे एक से एक मस्त लड़किया दिखाई, मैंने, मुझे ऐसी कोई चाहिए, जिसे देखती फ्लैट हो जाओ, मेरे हाट में लव बग जलने चाहिए, अगर उसे जलाना है, तो तुझ में फीलिंग्स होनी चाहिए, फीलिंग्स, तेरी जोड़ी ढूड़ने में मुझे बहुत तकलिफ हो रही है, भगवान के अलाबा, और कोई नहीं ढूड़ पाएग करते हैं, थॉप पाहिए, अब भाई हो, उस मातों का ऐसे गयुक देख रहे हो, मुझे वव योकिनी, बहुत पसंद आई जी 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 तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या भया देवी का भक्त बनने की सोचो तो गलत बात नहीं है पती बनने की मत सोचो ये प्रकुरुती के खिलाफ है मा मैं बहुत परिशान हूं मा मुझे मेरे बिजनस में बहुत लॉस हो रहा है मा इस मुसीबत से बचने का रास्ता बताओ मा भर्त क्या तुम कभी तिरुपती मंदिर गये हो मैं तु नहीं गया हूं मा लेकिन मेरे माबाप और बीवी गये हैं स्वामी स्वामी तुम महनत से उपर आए हो मैंने पहले ही गुजर चुकी है तुमने अपना रास्ता पूरा तय नहीं किया इसलिए बाला जी को गुस्सा आ गया है अधूरा छोड़ा काम पूरा नहीं कर रहे हो इसलिए तुम इतना कष्ट भोग रहे हो तो अब मैं क्या करूं मा तिरुपत्य जाकर दान करूं क्या एक मिनिट रुको स्वामी है? ओहो स्वामी जी से मैंने बात की है उन्होंने कहा तुम उतना ही दान हमारे यहां समर्पित कर सकते हो अगले हफ़ते मैं तिरुपत्य जा रही हूँ स्वामी जी के चर्णों में इन्हें मैं अर्पन कर दूँ बहुत अच्छी बात है माता, स्वामी का सेल नमबर मुझे भी दे दो मैं भी उनसे बात कर लेता हूँ अपना मुबंकर क्या हुआ? आपको स्पेशल दर्शन चाहिए? जी हाँ स्वामी ठीक है, एक्स्ट्रा खर्चा होगा जितना भी खर्चा हो चलेगा तो आप जड़ा इस तरफ से आईए लगता है दुझे टकला करेंगे तुम्हारी क्या समस्या है भक्त? अगर तुम्हें इतनी दिव्य शक्ती है तो हमारी समस्या तुम्हें पता होनी चाहिए भक्त, मा तो सब जानती है स्वामी को कुछ कहना है तो पहले हजार रुपे कुंडी में डाल दो भया एक मिनुट रुखो माता का एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं हम दोनों एक जैसे हैं तो हमारी मा एक है या फिर हमारी पपा एक है हमारी मा सिस्टर्स हैं या पपा ब्रदर्स हैं तुम दोनों के बीच में मदिरा और सिर्फ चखने का ही संबंध है लग्त संबंध विलकुल नहीं है वाँ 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 और तुम इश्वर की बनाई सबसे खुबसूरत तचना ढून रहे हो 1000 पॉसेंट करेक्ट मुझे लव करने के लिए अपने लाइफ शेयर करने के लिए एक होशियार और खुबसूरत लड़की की जरूरत है कितनी खुबसूरत लड़की चाहिए जरा कहो तो सन्या सीने नहीं होती तो मैं आपका ही नाम ले ले था बात क्या है? इतना तुम क्या सोच रहे हो? वो लड़की अगर मेरे जितनी खुबसूरत हो तो चलेगा ना? माता! बस माता! आपकी जितनी खुबसूरत बस हो गया एक लड़की जो हुबभू मेरी तरह है पूर्व दिशाकी और पार्क में मिलेगी जाओ सेम एक दम तुम्हारे जैसी लड़की कैसे आज़ ज़कती है? मैं नहीं मानता कामात तुराणम नभयम नलज्चा प्रेमात तुराणम नभूतो नभविश्यतो जब तुम दो हो सकते हो तो हब दो क्यों नहीं हो सकते? मैं चलता हूँ माता शीक हो जाओ भाईया मुझे कुछ कन्फ्यूजन है मुझे सब क्लियर हो गया है तू चल उनका सेट अप और गेट अप देखकर बिल्कुल चोर लग रहे थे वो लोग अगर तू मुझे एंकरेज नहीं कर सकता तो डिसकरेज तो मत कर हो गया इमोशनल बापरे सौरी है जी ने ने सौरी तो मुझे कहना चाहिए मैंने आपको ऐसा लगता है पहली कहीं देखा है मुझे भी ऐसा ही लगता है मुझे तो लगता है आपके साथ मेरा जनम चनमानतर का रिष्टा है एक्सेक्ली सेम फिलिंग्स रोज आप इस पार्क में आते हैं आप अगर रोज आओगी तो मैं भी रोज आया करूँगा तो फिर कल शाम 430 को मैं यही पर आपके लिए बेट करूँगी ओ जा रहे हो भाई वो माता को दक्षीना देने के लिए चलना मेरा वालेट बिना मांगे दक्षीना ले गई बोला था न भाई वो एक नमबर की चोरनी है मुझे बिना बता यहां नहीं दुकान खोली हुम् चल चाश्मा दिखा यह सुपर है सर एक बार ट्राइक कीजिए यह देखिए नया मॉडल सर ट्राइक कीजिए यह मॉडल शेयर में कहीं नहीं मिलेगा अच्छा है ना सर ले लो ना अरे ले लो सर साथ एडम करीदा है तो दोहजार रुपए का मिलता आपको डिसकाउंट इसकाउंट नहीं चाहिए बिल कितना हुआ बॉल यह लीजिए यह ब्रहू इस आइटम राजा को बिल देने का क्या फायदा अब इस बिल में जितना इमांट होतना कैश दिला कैश मेरे साथ मजा अब दुकान खोलने से पहले जैसे ग्रहक के बारे में पता किया था बिलकुल वैसे ही हमारे बारे में भी पता कर लिया होता याद रखना आइटम राजा अब जैसे चश्मा बेशने वाले दुकान धार को भाई ने अच्छे टोपी पहना दी बैचलर के घर में लेडी वॉइस हमारे मोटे के घर पे पतली सी लड़की फेस दिखाई नहीं दे रहे ये क्या ये सा बेटे बेटे क्या देख रहे है ओम्भूर्भुवस्वाहा तस्यवितुर्वरेन्या भर्गोदेवस्यधी मही धियोनः प्रचोर्णा ओम्भूर्भुवस्वाहा करेंट तक किया देख रहे हो बेटा अंकल वो अपने घर में जो लड़की आइए ना कोने वो वो लड़की मेरे फ्रेंड की बेटी है अहां बहुत अच्छी है मेरे फ्रेंट की बेटी है मतलब मेरी भी बेटी है ऐसा वैसा कुछ सोचा ना तो मार डालोंगा सोचने में भी पाबंदी है अलो दूपर जो तुम्हारे साथ है उसा ही बता देना जब मैं हूँ तो दूसरे को एंट्री क्यू दूँगा बाइस असुर जी अरे बाप्रे चाचा चाचा बोलने वाला यहां रिष्टे को उलट पलट करके ही चला गया इस पे नज़र रखनी पड़ेगी क्या लग रही है काश यह मेरी हो जाए मज़ा आएगा यह लेस खुल गई इडियट देखो भाई पहले राइट जाना उसके बाद लेट चले जाना ओके भाई हां डोंट वरी डोंट वरी यह कहां चली गई है मैं तो सीरियसली शौक हो गई तुम हैदराबाद को भाई हम सब सोच रहे थे के तुम देल नी चले गए लेकिन तुम यहां कैसे जिस घर में तुम हो उसी घर में मैं ऐसा क्या है लेकिन तुम यहां कैसे अमीर पेट में आई क्यू कंप्यूटर कोर्स जॉइन किया है मै नाइन ओक्लॉक का क्लास है, मैं चलती हूँ, क्लास का टाइम हो गया, शाम को बात करते, बाइ, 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 तु जो कर रहा है वह मुझे पसंद रही है भाई, मैंने क्या किया यार, परसुए तो उस चोरनी को तुने में लाइन का था और यह क्या, लूप लाइन है क्या, ए, असल में वो लड़की कौन है पता है तुझे, कौन है, वही मेरे पापा के फ्रेंड की बेटी, अंकल की बेटी, मतलब वो लड़की, मतलब यह सुभा लक्ष्मी है, हाँ, सुभा लक्ष्मी, अपनी सुभू है क्या, भाईया, वो पार्क में अपनी भावी बेट करती ह चल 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 बाभी बाभी कौन है यह रहा है भाईया ऐसा क्यों कह रहे हो आज पार्क में आएगी बोली दी ना वही तुमारी लवर हाँ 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 याद है अब चलो चलो हम कब से यहाँ पर वेट कर रहे हैं लेकिन वो आई नहीं रही है टाइम पर आने के लिए वो क्या कॉर्परेट आफिस में जॉब कर रही है फ्रीलैंसर है वो ओ भाईया कहां जा रहे हो वहाँ है क्या देख कर आता हूं जाओ ढूलो उसे मैं तुमें पासंदे हो क्या? बहुत बहुत अगर सच में पसंद हूं तो मेरे साथ तुम्हें थोड़े शरारत करनी चालिए क्या करूँ शराफ़त दिखानी है तो सिर्फ एक हग, बदमाशी करनी है तो चार चुम्मे अरे बापरे, चाहर चुम्मे क्यों, तुम कहो तो, पूरे चालिश चुम्मे दूंगा मैं अभी बीकॉम में पढ़ रहा हूँ नाम क्या बताया तुमने? मैंने तो नाम भी नहीं बताया तो फिर आप बता दो नहीं, मैंनी बताँगा पर क्यों? मेरा नाम बहुत ही अजीब है बोलने में भी अजीब है और सुनने में भी अजीब है चाहे जितना भी अजीब हो, मुझे जाना है एजी मैंनी बताऊँगा एजी तोनो एक जैसे दिख रहे हो पेटी अभी अभी तुमने इसे किस नाम से बुलाया? मैं तूम्हें मेरी कशम है बताओ नहीं अच्छा थीक है बता तू मैंने तूम्ने इसे ए जी क्या कर बुलाया हां उंकर यह तुम्हारा होने माला पती है इंडोंने का कि इनका नाम ही एग तो फिर उस बिल्ली आंक वाले ने अपना नाम क्या बताया वह क्या नाम मैंने मेरा नाम नहीं बताया से सिभी तो फिर अभी बतातों माइनम इस प्रेम कुमार लेकिन प्यार से लव कुमार भी बोलते हैं लव अब यहाँ पर करेगा ना तो तुमारे टुकड़े टुकड़े करके चील कवों को खिला दूगा समझिया चल निकलिया से एजी आप दोनों एक चैसे दिखते हो लेकिन तुम शरीफ हो और यह एक नमबर का टपोरी मैं टपोरी तुम्हें एक बात बताओं तुम्हारा होने वाला पति एक चोरनी से प्यार करता है चोरनी मत कहो देवी कहो देवी जैसी है वो मैं भी वही कह रहा हूं देवी जैसी रहने वाली चोरनी एए चुप रहो पापा फॉन कर रहे हैं हां कहिए पापा कैसी हो कि को हर कीमत पर ले आऊंगा टेंशन मत लेना अभी रखता हूं बापरे इसे तो कैसे भी करके पटा नहीं है हाहा हाह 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 हाु हाँ यहाँ, आहाँ देख़े, इरणका मुझे चेड़ रहा है मैंने कुछ आखा यहाँ लगता है इस बक्रे ने मेरे लिए ही वालेट रखा है बेसिकली इन समर सीजन, मेरी हार्ड, स्किन बर्निंग, और बहुत पुरुट है एक मेरे, क्या हुआ ब्लिंग, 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 ब्लिंग मेरा वालेट? पुराना बक्रा निकला भाया? बहुत बहुत जोरनी, मेरा वालेट मारके चली गई रहाँ ए जोरनी, रूच अजा रूट अजा रूट रूट नहां जानी ए महिने भर की नमाई है उसमे रूट रूट छोड देख रूट यहाण बुष्छ। मेर वीचे ठन्हीं है, युष्छि अगर ढुष्छ अरीः भर, इसे भर, अरीः, अरीघराष राण अरे प्पकए्लिया, अरीव प्पकए्लिया प्पकए्लिया, बस्षर अरी, ऑब श्फए्लिया अहां भया मेरा अंग अंग इसने डेमेज कर दिया वह देखो क्या किया भया सॉरी भाइ तेरे वालेट में कितने पैसे थे मैं दे दूंगा 50 रुपे पचास रुपए के लिए एक किलोमेटर के दवर लगा ही तो ने हो अच्छा काम किया रुख तेरे पचास रुपए देता हूं जरूरत नहीं है उसका वॉलेट मैंने ले लिया है किया हूँ अंकल कुछ खास नहीं वो जो तुम्हारे दोस्त का वॉलेट खो गया था ना वही वॉलेट दरसल इसको मिला है ऐसे लोग आजकर मिलते का हैं वॉलेट लेकर उसके घर तक पाँचाने चले आए ये फोन भी ना तुम लोग बात करो है ये लो तुम्हारा वॉलेट और मुझे मेरा पर्स लोटा दो कहें का पर्स उसमें का पैसा खर्च कर डाना है मैंने अरे वो तो सालरी अमाउंट था ड्यूटी कहां करती हो मंदिर में की पार्ट में ये बताओ लड़की होकर चोरी करने में शरम नह नहीं कर लेती जौब किया तो जेब नहीं भरती है भया मेरे मां हॉस्पिंचल में अड्मिंट है रोस के तीन हजार रुपे लगते हैं कौन से जौब में रोस के तीन हजार मिलते है आगल में उल्टे सधी काम ना करूँ तो मैं अपनी मां को खो दूँगी मेरी बातों पर ऐसे ही बारोसा मत करो चाहो तो चल कर देख लो मेरी मां से मिल लो बारोसा होने के बाद ही मुझे मेरे पैसे लोटाना अब मा कैसी है डॉक्टर अंकिल 24 गंटे के बाद ही हम कुछ कह सकते हैं वेट एंसी दो महीने पहले एक्सिडेंट हुआ था उड़ाने वाले ने जरा भी मदद नहीं की बेचने के लिए कोई प्रॉपर्टी नहीं है और ना ही सपोर्ट करने के लिए कोई फैमिली मेंबर ना मा को मरते देख सकती हूँ और ना खुद को बेच सकती हूँ इसलिए मैं ये खिनोना काम कर रही हूँ इसकी जरूरत नहीं है प्लीज मैं ये नहीं ले सकती इसे गिर्वी रखकर तुम अपनी मा को बचा लो मैं बाद में इसे छुड़वा लूँगा सत्या और एक जरूरी बात ये चोरी करना बन कर दो प्लीज तुम्हारी मा के ओपरेशन में जितना खर्चुगा वो सब मैं दे दूँगा चलता हूँ भाईया जिसका बस्टन बेड है ब्रेड ही फूड है ऐसी सोच रखने वाले को रॉयल फूड और लक्जरी बेड दिया है तुमने और तुम्हारी लाइफ मेरी आखों के सामने स्पॉयल हो रही है मैं देख नहीं पा रहा हूँ भाईया देख नहीं पा रहा हूँ तुर चाहिए जो बोल बड़ ऐं लव सथया पिक्स भाईया तुम्हारा पागल्पन पीक्स पर चड़ गया है दिल से नहीं भाईया दिमाग से सुचो, मैं चाहिए जहां से भी सुचू, पर मैं सत्या से ही शादी करूँगा, ओहो, पागल हो क्या, तुम कीचर में क्यों कूदना चाते हो, मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एए, तु अपनी लिमिट क्रॉस कर रहा है, सॉरी, सॉरी भाईया, गुड नैट सेटblad, एए, चल नीकल हो रहे, च्छोरी में भी है इसे करने लिमिट वाईया होँ, इस एरिय में आप नहीं हुँ, उसके बारे में आपको नहीं पता, यह यह आइटम राजा इतना ख़तरनाक है, जितना की आइटम बॉंम नहीं है सेट, वो अपने शॉप से आइटम खरीदेगा तो, आइटम तो दे नहीं होगा और उस आइटम का पैसा भी देना होगा मैंने नहीं दिया तो आपको इतना घिजेगा कि आपको मेरी तरह क्लीनर का काम करना पड़ेगा मैं समान को सेव कर सकता अ पर आपको सेव नहीं कर सकता है लेकिन कैसे सेव करोगे हुम क्या बोस को न header तुम हुआ भाई हमको क्या चाहिए एक फ्री जो टीवी चाहिए भाई इतना ही है यह रहा přेंँ तो देखो, अरे यहाँ देखो, एक रुपए में टीवी, तीन रुपए में फ्रिज, जोहार है ना सर, ओफर सेल, 99% डिसकाउंट, इसा है गया, अच्छा थोसे, पांस टीवी, पांच लाग, पंदरा वशिंग मशीन, पंदरा वशिंग मशीन, पंदरा लाग, पचीस फ्रि यहाँ, यहलो, आइटम राजा को बेवकू बनाने वाला खुद आइटम राजा ही है, और कोई नहीं नमस्ते माजी, नमस्ते बेटा, मैं आपके लिए यह फल लेकर आया हूँ कौन हो तुम बेटा, मैं आपकी बेटी सत्या का फ्रेंड हूं माजी लेकिन मेरा एक बेटा है, बेटा? कौन हो भाई आप? आप कौन हो भाई? मेरा नाम वसंत है, इनका जो एकलादा बेटा है वो मैं ही हूँ देखो सत्या, मेरी नजर में प्यार का बहाना बनाने जितना गलत है प्यार करने वाले को धोका देना उससे भी ज्यादा गलत है तुम मुझे बार-बार धोका क्यों दे रही हो? धोका खाता है वो तेरी कलती है, धोका देना मेरा काम है ये प्यार प्यार मेरे पलने नहीं पड़ता मैंने जी जान से तुमसे प्यार किया मेरी मा की जो निशानी थी अंगुठी वो भी तुम्हें देती तुझे वो चेन और रिंग चाहिए ना एरिया के मारवारी के पास गिरवी रखा है एक हफते बाद लाकर दे दूँगी सत्या, मेरा मतलब वो नहीं था जैस्ट तुमसे मैं कितना प्यार करता हूँ ये समझाना चाहता था कुशाल, मेरी नजरों में पैसे की कीमत और जरूरत तुम्हारे प्यार से कहीं ज्यादा है इसलिए कहती हूँ मेरा पीज़ा करना छोड़ दो ओटो, यहीं पर रोग दो सत्या, प्लीज मेरी बात को समझो तो प्लीज सत्या, सत्या, प्लीज चले जाओ कुशाल, मुझे भूल जाओ सत्या, ठीक है, मैं यहां से चला जाओगा लेकिन एक बात याद रखना मुझ जैसे लड़के को मिस्स करके तुम लाइफ लॉंग दुखी रहोगी चले जाओ ये तुमारे लिए दीदी आप इतने दिन कहां गई थी? कुछ काम से बाहर गई थी दीदी, ये किट्टू फिर से भीक मांगने गया था ए, कितनी बार कहूँ कि भीक मांगने नहीं जाना है? मेरे पापा ने भेजा था दीदी तुम लोगों को कॉन्मेंट स्कूल में क्यों बढ़ा रही हूँ? भीक मांगने के लिए नहीं अच्छे से पढ़ने के लिए ताकि बड़े होकर तुम लोग इंजिनियर, जॉक्टर, आफिसर बन सको पर मेरे जैसे ना बनो हम पर इतनी महरबानी क्यों? इसमें कोई महरबानी की बात नहीं है मैं भी तो एक अनाथ हूँ और मैं भी यही बली बड़ी हूँ जब तक मैं हूँ, बच्चे अनाथ नहीं होंगे उनकी परवरिश के लिए कुछ भी करूँगी उनका ख्याल रखना जाजा देखे बेटी देख ली मेरी हालत कुछाल, मैंने तुम्हें पहले भी बता आ है और अब भी बता रही हूँ मेरा तुम्हारा मेल नहीं होगा मैंने अभी तब ही नहीं पहले ही तैकर लिया है कि तुम मेरी ही हो भाईया, जरा ध्यान से सोचो दस बच्चों को अगर कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाने जाओ तो बैंड बच जाएगी उनके लिए ड्रेस लो, शूज लो, बेल्च लो, टाई लो, बुक्स लो और लिखने के लिए बैंसिल, शाप करने के लिए शापनर और मिटाने के लिए रवर चाहिए कम से कम एक बच्चे पर दो हजार पकड़ोगे तो महिने का बीस हजार होता है बीस हजार? आ, उतना कहां से लाऊं यार? सिंपल भाईया, बैंक में दस लाग रुपया इंस्टन्ट मनी गेन करने के लिए छोटे-छोटे रास्ते होते हैं वो क्या है न, रेस लगा सकते हैं जिस घोडे पर तुम दाव लगाते हो, वही घोडा जीतना ज़रूरी है और दूसरा ताश खेल सकते हैं अब अगर ताश खेलो, तो तीन पत्ती हमारे हिस्से में गिरनी जाएं हो गई तेरी बकवस, कोई और रास्ता है तो बोल नाम लबा कुमार, इसे जुनने पर 25 लागा है नाम? सपोज, जस्ट सपोज, ये जो नन्हा बच्चा गुम हुआ है, वो अगर हमें मिल जाए सोचो, इन्वेस्टमेंट भी जीरो है, ऐसा हो सकता है ऐसा ही होगा भाया, ऐसा ही होगा क्या हुआ है, इतना तर तुम लोग मेरी मयत में भी मूनी लटकाऊगे रहे हैं चला जाए भी आप, आप पीने को कऊँगे तो भी पीएंगे नहीं भाई ऐसा क्या हुआ, चोड़के चलीगे क्या है, चोड़के जाए भाई तुद्नी तकलीब नहीं होती फिर बात क्या है, तो फिर पैसे नहीं, इसलिए घर वाले सारी चीजों को भंगार में बेच रहे हैं उन्हें चोरी की चीज़ा नहीं, रोकड़ा कैस चाहिए तो फिर क्या करें? कोई बड़ा क्राइन करके पैसे कमाते हैं, भाई तो फिर सुपारी लेके मडर करें क्या? भाई, रेंदो भाई, अगर हम जेल कहना तो हमारी घर वाली बाहर आ जाएंगी वैसे भी जमाना बड़ा खराब है कुछ और सोचो भाई तो फिर लेंड सेटल्मेंट करते हैं, खाली जगह पे कबजा करके पैसे मांगते हैं क्या बोल रहे हो भाई, क्या वेकार की बात है हमारे शहर में कोई जगह खाली ही नहीं बची है और अगर खाली है तो उसमें 10-20 वाद पहली कबजा हो चुका है तो फिर करें क्या किटनैपिंग करते हैं भाई किटनैपिंग करें? हाँ भाई, किसी बड़े घर के अच्छे वच्छे को किटनैप करके हम बहुत से पैसों के डिमान करेंगे और अगर वो कहेंगे कि वो पुलिस के पास जाएंगे तो हम उने ये कह के डराएंगे कि अगर ऐसा किया तो बच्छे के जान जाएगी इससे हम लोग बिल्कुल सेफ रहेंगे भाई हाँ भाई ये आईडिया कम सेरते हैं भाई तुम लोग तयार हो तो मैं भी तयार हूँ चलो चैपिया पैसे की वज़े से ही मेरी लाइफ बनेगी पैसो की वज़े से लाइफ में वाईफ आईगी ऐसा मैने कभी सोचा नहीं था भाईया प्रॉबलम को बार बार याद करके दुखी होने का कोई फायदा नहीं है ये इतनी आसानी से सॉल्व नहीं होने वाला जब सॉल्व होना हो तो हो जाएगा सही बोल रहा हो बाया वो पेपर वाला बच्चा उसे पकड़ो तो 25 लाख रुपए 25 लाख रुपए हमारी आखों के सामने ही खड़े या कहा गया ग्रह अगर लात मारे तो खुदा भी कुछ नहीं कर सकता चलो बहिया बाई वो लड़कर बेंस कार से उतर रहा है तो सोचो उसकी रेंज क्या होगी उसे ही किटनैप करते हैं और 20 लाख का डिमान करते हैं सिर्फ 20 लाख क्यों? 50 लाख डिमान करते हैं ए स्मॉक बम लेकिया बच्चा मेरी आपको के सामदे है शूट कर दूँ क्या? तो क्यों? उसे हार पहनाएगा उसे इसी वक्त शूट कर ठीक भाई ठीक, बेशरम बेवकूफ एक दम बुरा चॉइस है भाईया, वहाँ देखो भाईया, रोड पर मिस हो गया था सड़नी जाकर पकड़ा तो डर जाएगा साइलेंट्ली जाकर पकड़ लेते हैं इस बार मिस नहीं करेंगे एक भाईया, वहाँ पकड़ा पकड़ण भाईया, वहाँ रार मिस नहीं कर दो आएउड़ा इस बार मिस बार मिस बार मिस बार मिस टॉएड़ा आप जल दिया दख नीचे चलो जो फ्रेक्ति कुल बच्चा है यह बच्चा कुन है यह बच्चा गुम हूआ था इसको इसके मम्मी पापा के पास हमी पहुंचाएंगे और वो लोग हमें 25 लाग का रिबॉट देंगे ऐसा पेपर में भी दिया है जिससे हमारी सारी प्रॉब्लम सौल हो जाएगी तुम लोग ये पैसो के लिए कर रहे हो इस बच्चे को उसके मम्मी पापा को दे दो उन लोगों की दुआ मिलेगी तुम दोनों को वेल्कम टू साक्षी नियूज प्रमुक वियवसाई श्रीसा ग्रूप अफ कंपनी के एमडी प्रसाद राव जी का पोदा आधे गंटे पहले दिलसुक नगर के कला मंदिर से किद्नाप हो गया है बच्चे ने अपने परसनल बॉडी गार्ड से स्कूल से घर आते समय नए कपड़े लेने की जित की वो उस बच्चे को मना नहीं पाए और मजबूरन उन्हें उसे कला मंदिर ले जाना पड़ा उसी दोरान स्मोक बॉम की मदद से कुछ गुंडों ने उस बच्चे को किद्नाप कर लिया बच्चे को बचाते वक एक बॉडी गार्ड को बंदू की गोली लग गई और उसने वहीं पर दम तोड़ दिया कमाल की बात ये है कि ये बच्चा पहले भी किद्नाप हुआ था पर उसे ढूंड लिया गया था फिलहार के लिए बस इतना ही अपडेट्स के लिए देखते रही साक्षी नीज ए जी शायद आपने पुराना नीज़ पर पड़ा है बच्चे और लेड़ी गुम होकर उसके परेंट्स को मिल गया था मिल गया था मतलब बच्चे को आपने दुबारा किद्नाप किया है किद्नाप किया है मुझे मत बारो मुझे मत बारो मैंने तुम लोगों को राना के पास काम पर लगवाया था ना तुम लोग मुझे ही मारना चाहते राना चाहते मैंने तुमारे साथ कोई दूखे बास ही नेख नेखी हुए मुझे छोड़ दो मैं तुमारे हाथ जोड़ पां मुझे जाने दो तुमें शायद गलाब सानी हुई है खुद पर मैंने जितना विश्वास नहीं किया अपने बाप पर नहीं किया उतना तुछ पर किया और तुने क्या किया? लाणा, लाणा मुझे छोड़ दो मैंने तुमा सब कुद होगे भाजी नहीं की अगर कमिट्मेंट में लॉस हुआ तो सहलूँगा बरदाश्ट कर लूँगा लेकिन दोखा दिया तो मार दूँगा किड्नाप हुए उस बच्चे को हर जोगे ठूंडा गया पर उसका कोई पता नहीं चल पाया है हमने बच्चे की मा का इंटर्व्यू लिया है पैसा चाहिए मैं दे दूँगी एक मा की तकलिफ समझे मुझे मेरा बच्चा लाटा दो इसकी बारे में लोगों का क्या कहना है आए जानते हैं उन्हीं की जुबानी किड्नापर मुझे मिल गया ना तो उसकी बोटी-बोटी कर दूँगा अगर वो किड्नापर एक बार मिल जाए ना तो उसके बाल की जगा गर्दन काट दूँगा बच्चे को किड्नाप करने वाला मिल जाए उसे काट कर मिर्ची पाउडर लगा दूगा पूरे दिश में पहले टीवी बन करो बहुत गुसा है हमारे समझ टीवी पर जितने लोग दिखाए सब भड़के हुए हैं भाया कहां जा रहे हो पूली स्टेशन बच्चा लोटाने के लिए ऐसा मत करो लबा हमने तो कोई गलती नहीं की है तो हमें डरने की जुरूत नहीं है इमोशन में आके रॉंग डिशिशन मत लेना भाया प्लीज ये पुलिस टेशन ये अरेस्ट ये किड्नैपिंग इसकी हमें क्या ज़रूत है भाया पैसों की ज़रूत मुझसे ज्यादा तो तुम्हें है ए जी पिछली बार जब ये बच्चा किड्नैप हुआ था तो कोई आदमी उसे बचा कर घर ले आया था लेकिन उस आदमी को मार दिया गया ऐसी खबर आई थी इसलिए थोड़ा संभल कर लगता है इसका दिमाग खराब हो गया है पापा फोन कर रहे हैं स्पीकर ओन करके बात करो हलो बेटी सुब्बू पूरा मुंबई भी चान मारा लेकिन दामाद कहीं नहीं मिले सुबह तक हैदराबाद पहुंच जाओंगा पापा उन्होंने मुझे गोवा से फोन किया था वहाँ पर क्या कर रहा है वो उन्होंने न वहाँ पर एक लड़की से टाका फिक्स किया है जी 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 गोवा में लाओ उसका नंबर दे मुझे पबलिक फोन से फोन किया था पापा कॉल बेक किया तो वो वहाँ से चले गए थे मैं अभी गोवा जागर उसे डूड़कर उसे पकड़कर लाओंगा तू बिल्कुल चिंता मत करना ठीक है ठीक है बापा भापरे गोवा गय हो कभी वहाँ किसी भी लड़की को देखा तो बहुत सुंदर लगती है इनके दमाद को मैं परणाम करता हूँ उनीगे चक्कर में तूम पूरा इंडिया घुम रहे है तुम लोग क्या सीक्रेट सीक्रेट बात कर रहे हो नहीं मालिक नहीं हम दमाद के लिए प्लानिंग कर रहे है बहुत प्लान कर लिया पहले गाड़ी में बैटो आंकल आप सब कौन हो हम सब तुम्हारे दोस्त हैं अंकल, मुझे मेरी मम्मी के पाश जाना है अंकल ले जाने के लिए ही लाए है जब तक हम ले नहीं जाते तब तक जर्दा सा शान्थ रहना ओप्वेश आंकल, आज मेरा हापी बदे, अंकल अंकल, हापी बदे टू यू झाल्यबर्ड थूई भी जाती है मैंने बन通 देखे तु एता? नहीं किया था, सुबह से कितनी बार बोला, फिर भी वो पानी तत नहीं पी रही है। शीरसा, कमिशना ने कहा कि कल तक वो हमारे बच्चे को धून निकालेंगे। पुलीस, प्रेस, मीडिया, सभी हमारे बच्चे को धूनने में मदद कर रहे हैं। प्लीज, तुम टेंशन मतलो, प्लीज कुछ खा लो। मुझे भूक नहीं है, मुझे अकेला छोड़ दो। प्लीज, तुम चले जा यहां से, प्लीज, ले मिया दो। बच्चे का कुछ पता चला कि नहीं अभी तक। नहीं अंकल, प्रेस में दिया है, कम्प्लेन भी किया है, चल्दी ही कुछ होना चाहिए। अंकल, आपका कोई पुराना दुश्मन है क्या। यह हाथ मदद के लिए उठते हैं, किसी का नुकसान पहुचाने के लिए नहीं। समझ में नहीं आ रहा, ऐसे में मेरा दुश्मन कौन हो सकता है। बच्चा कहा है, कैसा है, खाया भी है कि नहीं कुछ पता नहीं। बच्चा के लिए। बच्चा के लिए। इसका हाथ खोल दे है। मुझे माफ कर दो, प्लीज भाई। मुझे मत बहरो, मैं आपके पैर बढ़ता हूं भाई। मैं आपके छोटे भाई जैसा हूँ। अरे, तु मेरा भाई जैसा नहीं है रे। मेरा छोटा भाई ही है। लेकिन तुससे यह उमीद नहीं थी। अरे तुम लोग दस सालों से मेरे साथ काम कर रहे हो लेकिन फिर भी 25 लाग की लालच में आकर तुमने उस बच्चे को उसके हवाले कर दिया अब सब कि सब मरोगे इस बार बच्चे को मार करी वापस आऊंगा बाई ये मेरा वादा है ठीक है लास्ट चांस जाँ ठीक है भाई अगर इस बार बच्चे को नहीं ला पाए तो जिन्दा नहीं छोड़ूगा चलो जाओ ठीक है भाई उससे बूसे कोई नहीं बचा सकता कोई भी नहीं क्या क्या चल रहा है आज कल की हिरोई ने छोटे-छोटे कपड़ों में गरम-गरम ऐसास दिलाती है भाई उस दिन शॉपिंग मौल में जो बच्चा दिखा था ना वो बच्चा गुम हुआ है उसे ढून कर दोगे तो पच्चीस लाग मिलेगा और अगर डिमांड किया तो एक करोण तक भी मिल सकता है अगर बच्चे को पकड़ कि उनके सुपूर्ट किया तो इनाम का 25 लाग मिलेगा हम एक काम करते हैं इनाम के रखाओं को 50 लाग करके छपपा देते हैं उसके बाद किसी को बच्चा मिलेगा तो वो हमें लाकर देगा तो हम एक करोण के डिमांड करेंगे 50 लाग लाने वाल है हमने बिजिनेस बदल लिया ना अब फ्री में कुछ नहीं पैसा दोर खरीदो अरे भाई आइटम रजा भाई कैसे हो भाई भाई पानी के लिए पैसे नहीं है थोड़ा मदद केज़े भाई साब ए आगे बढ़ इनके पास पैसे नहीं होते पूलिय भाई या पेश करूं कोल्रिंग क्या हार्ड रिंग एक हमें कार दे दे आप सेकेंड हैंड कार लेंगे तो हम लोग कौन से फर्स्टन है आपकी इमिज के लिए गंदर रहेगा भाई तो हम लोग कौन से जाब सुध रहे अच्छा ये बता ये बैन कितने की अगर इसे रेट बता है तो उतना है पैसा मुझसे ये ले लेगा फ्री है फ्री है अरे यार लाइफ में पहली बार पैसा दे के कुछ खरीदने आया हूं और ये बोल रहा है कि फ्री है बाबू क्वाटर के लिए वाटर नहीं है थोड़ा मदज कीजिए ए उसे यहां लेकिया रहे है इदर आ रहे यह ले यह बाई यह बाई तो चल निकला पहले पैसा उठा हां क्या यार दान करो या ना करो समस्या ही है इसे जल्दी सा सम्षान लेके जा तेरे गिफ्ट के बदले मेरा यह रिटन गिफ्ट है अब बोलिये क्या है मेरे पोते का कुछ पता चला है हम कोशिश कर रहा है ना हम आराम से नहीं बैठे हुए है मिलते ही आपको बता देंगे लीट सर में मेरे बच्चे के बिना रह नहीं सकती देखो मैंटा 24 घंटे में तुम्हारे बच्चे को डूड़ना मेरी जिम्मेदारी तुम टेंशन मतलो टीवी और पेपर में आप ये न्यूस दे दीजिए अल्रेडी दे चुके हैं सर लिखा था कि 25 लाग का इनाम भी देंगे पब्लिक ने पकड़ा तो 25 लाग है और पुलिस ने पकड़ा तो 25 रुपए भी नहीं ठीक है मिलते ही आपको इंफॉर्म कर देंगे अब आप जाईए भाईया हम बच्चे को उठा कर लाए थोड़ा पैसा मिलेगा सोच कर हमें लाले चाया अरे बापरे उठा किडनेपर का टैग लग गया अब ये सब छोड़ो भाईया एक काम करते हैं इस बच्चे के घर जाकर इस बच्चे को दे देते हैं वो जितना भी पैसा देंगे उससे पांच कैप खरीद कर सेटल हो जाते हैं अब बस इस कन्फूजन को मैं सहे नहीं पा रहा हूँ भाईया वैसे ही मैं बहुत बड़े में हूं तुझे बहुत क्या प्रॉबलम है मतलब मैं इंसान नहीं हो क्या मुझे क्या प्रॉब्लम नहीं हो सकती वही तो प्रॉबलम बता है एंग लड़की से प्यार करता हूं क्या करता है क्या आऑ ऐसा बोल रहे हो मैं सच में प्यार कर रहा हूँ सच में प्यार करता है तो कौन है वो लड़की मैं बोलूगा तो आप बुरा मान जाओगे उस दिन पार्क में ए चीची भाया वो नहीं तो फिर कौन है वो अपनी सुबा लक्षमी भाया भाया ऐसे सीरियसली मत देखो मैं सीरियसली उससे प्यार करता हूँ थ्यान से सुनलावा मैं सुबा लक्षमी को तब से जानता हूँ जब हम छोटे थे वो सच में बहुत संसकारी लड़की है तुझ जैसे टपूरी के साथ उसकी नहीं जमेगी मुझ जैसे टपूरी को ही ऐसी लड़की पढ़ती है भाया और तुम जैसे संसकारी लड़कों को टपूरी लड़की पढ़ती है वो सब छोड़ो ना भाया मैं सुबा लक्षमी को फूलों से सचाऊँगा भाया लेकिन कैसे वही बच्चे को दे देंगे तो हमारे पास पैसे आएंगे ना उससे मेरी लाइब सेट हो जाएगी क्या हुआ भाया बेटा अब अपनी नया खुदी पार लगा ले भाया देखो लब तुम और वो एक जैसे बिलकुल भी नहीं हो तुम सचमी उन्हें बहुत सपोड कर रहे ही। चाहते तो मना कर सकते थे लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया उन्हें हर कदम पर तुम मदद कर रहे हeon तुम ठपोरी तो हो लेकिन प्यार की पूंएँ सुबालक्ष्मी इतना सब कुछ बोल दिया, लेकिन जो बोलना था, वो तो बोला ही नहीं मैं छोटे गाव से हूँ, मुझे शर्म आती है लेकिन मुझे नहीं आती एक चाय देना क्यूं काका, बच्चे के बारे में कुछ पता चला? उसे ढून तो रहे हैं, लेकिन जो भी कोशिश कर रहे हैं सब बेकार हो रही है बच्चा मिले तो मुझे भी जरूर बताना काका, क्योंकि मुझे डर है कि वो लोग उस बच्चे को मार न डाले ऐसा नहीं होगा, नजाने कौन है वो लोग जो हम सब को इतनी तकलीट दे रहे हैं जबसे वो बच्चा गुम हुआ है, उसकी मा के हालत बहुत ही खराब है अन्न का एक निवाला तक उसने मुँमें ही डाला पता ने क्यों भगवान भी अच्छे लोगों कोहीं कश्ट देते हैं हम क्या कर सकते हैं काका, अगर उस बच्चे को मिलना है तो उपर वाला ही कुछ कर सकता है हे लोव, हाँ बया, बोलो, मैं अभी अभी बच्चे के घर से इंक्वारी करके आ रहा हूं तो बच्चे को तयार कर, मैं अभी करा रहा हूं वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं, हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी चलो ठीक है बया, वो 25 लाग की बात गंफर्म है ना? अरे बनकार, बनकार, शॉप लगे आपने, अब है मार डालेगा क्या, तेरी तो तुझे कैसे मारो, तु मेरा बैरर चेक जो है चोटो, बच्चे, रुक यार, ऐसे क्यों रो रहा है तू? मुझे आइस्क्रीम चाहिए आइस्क्रीम चाहिए, कुश अलंकार को फोन करता हूँ, वो हाते समय ले आएंगे मुझे अभी चाहिए, नहीं तो मैं जोर-जोर से रहूँगा अरे बाप्रे, मत रोना हाँ, मैं अभी लाता हूँ, तब तक ना तू, टीवे पर काल्टून देख कुशाल, कुशाल लगता नहीं, उसके नसीब में उसका चेन है बाहर से तो डोर लॉक है, लेकिन अंदर से टीवी की आवास आ रही है इस बच्चे को मैंने कहाँ देखा है, कहाँ, हाँ, पेपर में देखा है मैंने इस बच्चे को लॉटा दिया, तो मेरा प्राब्लम सौल देखा है हलो, हलो, पीबी, हाँ, बोलो सत्या बच्चा लॉटाने वाले को पच्चिस लाक रुपया दोगे, पेपर में ऐसा चपवाया था ना यह खबर सही है क्या, ओ, चपआ है, तो जरूर मिलेगा हलो, हलो थेंक यू, थेंक यू, सर्व नमस्ते जी आईए, आईए, बैठिये बैठिये ना आपका बेटा हमें एरपोर्ट में मिला बच्चा का है जी? आईस्क्रीम खिलाने के लिए कॉंस्टेबिल से बाहर लेकर गया बच्चे को किड्नैपर कहीं शिर्प करना चाहता था तब ही वो पकड़ा गया, और मैंने आपको बुला लिया अपना चेरा दिखाई ने ये तो मेरे दामाद जी है दामाद है आपका? फिर आपके पोतेग उसने क्रिणैप क्यों किया? किर्ण अपने बेटे का क्रिणैप क्यों करेगा? श्रीशा के पास एक है क्रिण के पास एक बहुन ट्विंस बच्चे हैं ट्विंस यह है? हाँ जी है उन्हे से बाहर निकलो कि यह पता नहीं था सर क्या हुआ चिल ला रहा है और वह बच्चा का जो तुम्हारे साथ गया सार बच्चे को किसी ने किड्नाइप कर लिया सर वह बच्चा हुआ बहुत होगे आप लोगा ड्रामा एई तेरी कहानी में मुझे कोई दिल्चस्पे नहीं है मुझे मेरा बच्चा वापस यह बस दामाद जी मेरी बात को सुनिये आप चुप रही है जितना सुनना था उत्रा सुन चुका हूँ मैं किरन प्लीज शांत हो जाओ घर जाके बात कर कैसे पुलीस वाले हो तुमसे एक बच्चे को ढूड़ने को कहा दूसरा बच्चा भी खो दिया सर चल बेटिया है भगवान इस चहर के बच्चों की सुरक्षा के संबंद में विपक्ष की पार्टी के लोगों ने बहुत अंक्रामा किया इससे तो मेरा कैप का धंदर ही अ उसके बाद मेरा इंकाउंटर होगा यह भी कंफर्म अरे बापरे नहीं भाया अभी मुझे बहुत जीना है अभी तो मेरी शादी भी होने वादे है यह का मिल गया तुम्हे पुलीस स्टेशन के पास अबे मैं तो ताला लगा कर गया था न तो तो बाहर कहां से निकला कौन हो अंकला मुझे यहां क्यों लाए हो और अब एक ब्रेकिंग लिउस पिछले हफते किडनाइप हुआ बच्चा जो प्रसिद्ध बिजनसमेन प्रसाद राव का पोता है जिसका नाम लवकुमार है अब तक नहीं मिल पाया है हैरत की बात यह है कि उस बच्चे को पुलिस ने बरामत कर लिया था उसके बाद फिर से उसकी किडनाइपिंग हुई है फिर हमारे सुत्रों से हमें सूचना मिली है कि उनके एक ही चेहरे के जुणवा बच्चे है एक बच्चे का नाम है लवकुमार और दूसरे का नाम है कुशल कुमार सूचना मिली है कि पती पतनी अलग रह रहे हैं और एक एक बच्चे को पाल रहे हैं आपको बता दें, जैसे ही इस फैमिली में एक बच्चे के बाद दूसरे बच्चे की किड्नैपिंग हुई, पूरी मीडिया में संसनी फैल गई है। भाईया, अब सारी बाते क्लियर हो गई। जो हमारे पास पहले था वो लव कुमार और ये है कुशल कुमार। अरे बापरे, हमें पता भी नहीं चला और हमने दो दो बच्चे किड्नैप कर लिए। बैसे भाईया, अब दूसरा वाला बच्चा गया किदर? अब मैं राइम बोलूँगा, और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मेरे साथ बोलो। बापू, इन गवारों को इंग्लिश बिलकुल नहीं आ दे, तु मुझे इंग्लिश में बोल। मैं हिंदी में लोगों को ट्रांसलेट करता हूँ। ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। चमकने वाला चमकने वाला चोटा सा तारा। ए मेरे पीचे बोलो। चमकने वाला चमकने वाला चोटा सा तारा। इसा ही करके सोच रहा हूँ। अब अब आप दा वर्ल्ड सो है। ये दुनिया अपने सर से भी बड़ी है। आस्मान में हीरा जैसा चमक रहा है। आपका ट्रांसलेशन तो धूम से भी सॉलिद है। भाई तुम्हें बैटिंग करनी आती है। ये गल्ली किरकेट टीम का कैप्टन था मैं। अरे भाई मैं उस बैटिंग की बात नहीं कर रहा। अरे और कितने टाइप की बैटिंग होती है। अरे वो नहीं भाई। अरे मुझे अभी तक मौकाई नहीं भिला रहे। अभी तक क्यों नहीं भाई। आप तो बोह नहीं कर लो। लेकिन वह मानेगी क्या। भाई ऐसी बातों में ज्यादा सोचने का नहीं। बस घोड़े पर सवार हो जाना चाहिए। भाई। मैं बच्चे को लेकर बाहर चला जाता हूँ। चला जा बेगा। तो मैंजेन होके हीरो जैसा स्टाइल मार रहा है। फर्स्टाइम है। तो तो इतने दिन तक इसके लिए रुका था। तुझे नहीं लगता जिंदकी में थोड़ा लेट हो गया है तो। लाइफ में मैं दूसरे कामों में थोड़ा ज्यादा भी जीता है। इसलिए मुझे लेट हो गया। ऐसा बांदा है तो बहुत मुश्किल होगी। छोड़ दिया तो बहुत मस्ती होगी। अब हुआ जोड़ा हुआ। आज खुदा मुझे सच्वर महरभान है। अभी खोल गाहूँ। आज जाओ। अज जाओ। अज जाओ। अरे ये क्या हो रहा है। भाई ऐसे क्योच ला रहा है। बस टाइम है ना ऐसे ही शोर मचाते। भाई ने संच्री पूरी कर ली। अज जाओ। अज तेरी के। जो सोचा वो नहीं हो रहा है। कुछ और ही हो रहा है। कुछल नहीं। मैं हूं लबा। तुम्हारी प्रॉब्लम दूर करने के लिए हम दोनों कितनी बड़ी प्रॉब्लम में फसे हैं यह पता है तुम्हें। ऐसा होगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था। हमें जैसे पहले से ही पता था। लग राइट से हया और लेफ्ट से निकल गया और डाइरेक्ट जूमंत हो हुगा। अंकल अंकल टूटूजा हाव माच। क्या कहा टूटूजा अबे यह मुझे कैसे पता होगा। अगर इकना मुझे कैसे पता होगा। हेई क्या हुआ उस बच्चे को ऐसे क्यों देख रही हो तुम मेरी बहन का बेटा है वो इतनी ओवर एक्टिंग मत करो पेपर और टीवी में मैंने भी इस बच्चे को देखा है देख लिया है सबको इसके बार में पता है अरे वो बात नहीं है एक घंटे पहले ये बच्चा आईजम राज के पास था फिर वो तुम लोगों के पास इतनी जल्दी कैसे आ गया आईटम राजा यह आईटम कौन है और बच्चा उसके पस केसे गया परसो कुशाल की चेन और रिंग लोटाने के लिए जब मैं उसके घर कई थी एक बच्चा किड्डाप उससे बचने के लिए दूसरा रास्ता निकाला तो दूसरा बच्चा किड्डाप तु जानती है हमने कुछ भी नहीं किया और हम पर दो बच्चों के किड्डाप का इलजाम लग गया भाया तुझ जैसी चोरनी से सच्चा प्यार कर बैठा है और उसकी जिन्देगी के साथ खेल रही है तुझे उस पर जरा सा भी तरस नहीं आता उनके पास इतनी प्रॉपटी है कि दोनों हाथों से खर्च करने पर भी खतम ना हो लेकिन फिर भी वो सिर्फ 25 रूबयों के लिए वो इतने मेहनत कर रहे हैं उसकी वज़े सिर्फ तुम्ह कुशाल इतने दिनों से मैं तुम्हारे प्यार को समझ नहीं पाई I love you A.G. जर ऐसे देखो जो होना था वो हो गया अभी जाकर बच्चे को पूली स्टेशन में दे आते हैं बेटी hints अरे बप्रे discovered क्यू रे इस बच्चे को खिड़्नेप करके लायोना नहीं झोडूँगा तुमको नहीं छोडूँगा नहीं होड़ूगा सच बोल ँगर ये किड्नाप हम दोनोंने चान्मुखकर नहीं किया हाँ अंकल यह बहुत बड़ी कहानी है यह तुम लोगों की बातों पर पूरा यकीन है अब तो मुझे खोल दो नहीं कुशल भाया बेलकोल नहीं अगर इस पर दया दिखाएंगे तो हम जेल चले जाएंगे बोलो मन्जूर है अरे भाई मेरी पीट में खुझली हो रहे है यह बहुत जोरो की मुझे खोल दो खोल दो भाई एजी ऐसा मत करो यह मेरी पापा के फ्रेंड है छोड़ दो इन्हें क्यों बैटे क्यों इसे अपने पती की तरह एजी एजी करके बुला रहे हो एजी सुनो जी अंकल आपको एक सेंसेशनल न्यूस बताओ सेंसेशनल न्यूस ही है ना तो फिर सुनाओ सुनाओ यही है कुशल कुमार जिन्हें मेरे पापा ढूंड रहे है अरे बाप रे रेस्ट गेस्ट और फिर यह ने अट्वेस्ट यह सब क्या है भाई देखो सच सच बता दो यह तुमारा होने वाला पती है होने वाला हूँ मैं अपनी 25 लाख वाली कैश पार्टी को फून लगाता हूँ सर एक्चुली वो पेपर में जिस बच्चे का एड दिया है ना वो हमारे पास है और वो बिल्कुल सुरक्षित है सर आप बताए कहां पहुंचाना है हम उसे वहीं पहुंचा देंगे उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड दूँगा भगवान का शुक्र है ये बच्चा हमारे पास है इसलिए बच गया लेकिन आइटम राजा के पास जो बच्चा है उसका क्या अच्छा सुन भाई बच्चे को पकड़ कर दिया तो 25 लाख दूँगा इसा नीजपेपर में दिया है बच्चा मेरे पास है पैसा ले करा और बच्चे को लेके जा एए उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड दूँगा यह क्या रहे किड्नेप से मडर का परमूशन दे रहा है क्या पता भाई वापस पुछो ना अच्छा भाई तुम थोड़ा कन्फ्यूज नहीं हो रहे हो नहीं मैं क्लिया रहूं जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा दिया तो एक करोड दूँगा इसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड दूँगा इसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड दूँगा यह आवाज किसके आप बता सकते हैं यह आवाज? यह तो हमारे विश्वा की आवाज है। विश्वा, वो कौन है? वो मेरी बेटी का क्लास्मेट है। बच्पन से ही उसके साथ उसकी अच्छी दूस्ती है। दोनों एकी स्कूल में, एकी कॉलर में पड़े हैं। लेकिन उसे बच्चे को मारने की क्या जरूरत है? यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है। उसकी आप से कोई पुरानी दुश्मनी है क्या? दुश्मनी कहें तो बढ़ाई के समय उसे मेरी बेटी से प्यार था। लेकिन मेरी बेटी दमाद जी से प्यार करती थी, तो मैंने दोनों की शादी करवा दी, वो शादी में भी आया था, और उसके बाद फिर छे सालों तक नहीं दिखा, जब मेरी बेटी और दमाद अलग-अलग हुए, तब विश्वा मुझसे एक बार मिला था, अंकल, आप चाहो तो श्रिशा को एक नया जीवन दे सकता हूँ, उसे फूलों की तरह रखूँगा, ये क्या कह रहे हो तो, मैं श्रिशा से शादी करना चाहता हूँ, वो उठो, उठो, निकलो यहां से, वो अंकल, मेरी पेटी और दमाद में भी डेवोर्स नहीं हुआ है कि वो लोग अपने लिए नया रिष्टा धून लें, बस थोड़ी सी नोग छुक हुई है, दोनों समझ जाएंगे और फिर जल्बी एक हो जाएंगे, अंकल, मेरा ये मतलम नहीं था, कॉलेज के दिनों से ही मैं श्रिशा से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन जब उसने शाद मेली फ्रेंड की तरह हमसे घुल मिल करके रहने लगा, हमारे बच्चों का ख्याल हमसे कहीं ज्यादा रखता था वो, लेकिन वो हमारे बच्चों को मारना क्यों चाता है, ये बात, ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही श्रीशा, आई लाव यू, तुझे और तेरी प्रपरटी को पानी के लिए क्या नहीं किया मैंने, मैं इती चल्दी हार नहीं मा सकता, तुझे इतनी असानी से नहीं जाने दूँगा, जीतूँगा, ज़रूर जीतूँगा, कोई नहीं रोक सकता मुझे, यूजलेस, भी एक बच्चे को नहीं मार पाया, सोचा था तुबड़े काम की चीज है, इसलिए हायर किया, तेरे बदले गली के किसी गुंड़े को काम दिया होता, तो मुझे इतना टेंशन नहीं होता, असल में क्या माब, हर कोई फोन करके बच्चा मेरे पास है, मेरे पास है ऐसा बो इडिया, यह आइडिया तुबहे पहली आना चाहिए था, जाओ बच्चे को ले आओ, जाओ झाल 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 कुछार तुम यहां क्या करे हो, पहले कार नहीं हो, पहले कार नहीं हो, रुको, रुको झाल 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 झाल! पिस्त राफ ये पिस्त राफ बाफ बाफ वोरा gel मैं बोल रहा हो ना भाई उसे इसी घर में देखा था ए कौन हो तुम है बच्चे को उठा है चोड़ा इसको फोन करें चलो है चलो है सुब्बू कौन हो भाई तुम लग राजा आइटम राजा कुरसी में बांद के रखा है तो यह बहुत डेंजर आदमी होगा इसके मुह में रुमाल दूर देंगा भाई हमारे पास तो अबड़ा है नी बच्चे को कहा ले चलेंगे मामा मिक्सी मामा था बश्च को सब्सक्राइब मताय कहां चले गए थे ज्यांद चुट तो नहीं लेंगी ना। वो खुद को आइटेम राजा कह रहा था और वो उस बच्चे को किसी मिक्सी मामा के पास लेकर गया है मिक्सी मामा? मिक्सी मामा? ये नाम कही सुना सुना लगता है हाँ याद आया एक बार जब वो बेवड़ा पीकर फुल टू टून हो गया था तब मैंने खुद उठा के उसे उसके अड़े पर उता रहा था तो मुझे पता है कि वो कहा है चलो भाईया अरे अरे सुनो सुनो मुझे खोल करके जाओ तुम्हारा भाला होगा अंकल जी एज में रहने वाले आपके एज में आपको चेजिंग और फाइटिंग की क्या सुरत है उन्हें नहीं खोला तो मैं चिलाओंगा जोर से हाँ क्या बात है अच्छा यादिल है अब भाईया धूस दो हाँ रहिए रेड नाइटू रेड नाइटू हाँ अरे रे यह क्या हुआ तुम्हें यह किस ने किया कंचौर खोल दल्दी क्या हुआ इसने कितने चोटे कपड़े पहने हैं ये क्या है इस उमर में ये सब शोबा देता है क्या अरे तू कुछ बोलता क्यों नहीं है अच्छा मूँ बंद है अरे घर में एक जवान लड़की है और तू ये सब देख रहा है ए भगवान वो टीवी चालू करके मुझे बादने वा सारा कुछ तुम्हारी बीटी का क्या है कि पीछे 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 मामा क्या है रे मिक्सी मामा रावडीज को और गुंडों को मिक्सी में घुमाने से बनता है मिक्सी मामा पता है मामा क्या गेटप है क्या सेटप है सुन रे कर मैंने कोरियन फिल्म देखी उनका सेटप अच्छा लगा इसलिए गेटप चेंज कर डाला आप भी ना मामा या कम टुद पॉइंट इन बच्चों को देखो मामा आप ये क्यों रे जब तु बोल नहीं पा मामा तुमसे मिले कितना डाब हुआ शिक्स मांथ छे महिने ये महिने में छे साल का बच्चा होगा तो फिर ये किसके हैं ये है मैटर नो मामा ये डील करवा दो मामा दो करोड मांगेगा एक अपने लिए एक में लिए एक तू लेगा एक मुझे देगा हम दोनों बराबर हैं क्या तीन करोड वसूल उससे तो मेरे और एक तेरा मिक्सी राजे स्पिकिंग कौन सा राजा मिक्सी राजा राओडियों को और गुंडों को मिक्सर में डाल कर बनता है मिक्सी राजा तुमसे पहले तो किसी आईटम राजा ने फोन किया था वो मेरा भांजा है मैं उसका मामा हूँ तीन करोड दोगे तो बच्चे तुमारे पास नहीं तो हो जाएंगे पुलिस टेशन में जमा ए ए डुक डुक पैसा कहा लाना यह बता ओके भाई तीन करोड में कितने जिरो होते हैं ओ दस पंदरा होता होगा बे ए गमार इधर आना दस पंदरा नहीं भांजे बारा होते हैं कह रहे हो तो डेफिनेटली होगा भाईया अब देखो मेरा जलवा एक्सक्यूज मी हाई सर एक्चुली सर ने मुझे आपको तीन करोड देने के लिए भेजा है कैश कहा है कैश नहीं सर चेक है यह लिजी चेक है या किसी के मैयत की चादर मैं समझ दाहा हूँ शर वो लाक या दसलाकी बात हो तो चोटा चोटा चेक दे देते हैं लेकिन बात करोडो की है ना इसलिए बड़ा चेक दे दी सच्छा है मामा मैं आप दौ मैच को ऐसा ही चेक मिलता है मैंने देखा है हाँ सच में ठीक है इसमें जीरो कितने है जरा गिनना तो दो चार छे आट दस बारा है मामा आप यार हमारे पास बैंक अकाउंट कहा है सर यह बैरर चेक है सर इसे बैंक में दिखाऊगे ना तो डारेक कैश दे देंगे सुपब यार आज से हम लोग चेक ही लेंगे नो कैश यहा या बच्चा इसे 2 में से एक बच्चा दे दो और एक बच्चा कहा है सर अब तीन करोड़ और देकर दूसरे बच्चे को ले जाए सर अरे भगा ना इसको यहां पे चल निकल निकल मामा ने कहा ना निकल आप सुपर हो मामा जगार है तू अब तक यहां क्या कर रहा है तू चाहे जितनी भी कोशिश कर ले दूसरा बच्चा तुझे नहीं मिलेगा इज़त से तीन करोड़ लेकर आ और दूसरे को लेकर जा हाँ ठीक है चल निकल चल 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 बामा एक बार चेक फिर से पकरने दो ना प्लीज एए इतने मिक्सी राजा कौन है मिक्सी राजा इस कट आउट के पास बहुत कंटेंट है काउंटर वेस्ट किया चान काउंटर कर दूँगा बच्चे कहा पे हैं? बच्चे लोग नहीं, बच्चा दोनों बच्चे तेरे पास ऐसा तुने फोन पेका था ना मुझसे? तेरा पंटर आया था, तीन करोड का चेक देकर एक बच्चा लेकर गया चेक? कैसा चेक? एई, तेरे चम्चे का दिया हुआ चेक है बारा जीरो है, गीन के देख ले क्या हुआ? चेक देखकर चेक कर आ गया ये कैसा चेक है? तूने ही तो भेजा है, अच्छी तरह से देख ले, तीन करोड का चेक है तीन के आगे बारा जीरो भी है, बेरर चेक है ए डफर, तीन क्रोड़ों का कोई बैरर चेक देता है क्या, तुझे कोई चूना लगा गया, यह चेक नहीं, चाल है, बली सूट बूट पहनने से कोई डॉन नहीं हो जाता, है, उस दूसरे बच्चे को लेकिया मेरे पास, एक धोखा खा लिया, हम दूसरी खा सकते नहीं, है, अरे तू बच्चा क्यों नहीं लाया, उस बच्चे को बोलो, गाड़ी में ले जा रहे है, है, जा कर पकड़ो उन्हें, भाई, क्या हुआ, स्टार्ट नहीं हो रही है, यार, स्टार्ट करो, क्या कर रहे हो, चलो उत्रो, सत्या चलो, चलो उत्रो उत्रो चलो, चलो बच्चा मुण और उत्रो खर टा बतरात हुआं घर्ग ाई लगत के ले गाँ वगत Oज फद्टि ब है ुआ वभत है यह अजने खिल देंक हुख फ॥ दो वह देखो हुख वह हे खुप अधर देखो वह तुमारी बेटी है नाえー पापरे पापा ओफो हेलो पापा बेटी दामाद ने फिर फोन किया था क्या हां किया था ना पापा वो काशी चले गये हैं ओ अच्छा तो थोड़ा सा यू टर्न तो मार ना बेटी अब यहां से कैसे जाओंगा हुचा झै कैसे कैसा यूदिया वो कip sì फ्यूदिख फो क्या तो पी मोल breeze पी मोल वी मोल हुआ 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 अंकल बच्चों को इन लोगों ने किड़ेप के अंकल मैंने बजाने की कोशिश की तो देखे मेरे क्या हल क्या बंद कर तु यह अपने अक्टिंग बहुत हुश यहर बनता है ना चल तुझे बताता हूं मैं यह क्या है तुम दोनों भाई हो गया नहीं अंकल कमाल की बात है अच्छा बेटा तुम दोनों ने सिर्फ हमारे बच्चे को ही नहीं ढूंडा मेरी बेटी और दामाद को भी दुबारा एक कर दिया तुम्हारा हैसान मैं जिंदगी बन नहीं बोलूगा अरो बापरे यह पैस सर बच्चों को लोटा देंगी तो पचास सल गरूपे कैश मिलेगा ऐसा न्यूस पेपर में एड़ दिया था हां तो फिर यह तो मेरा दामाद जैसा लग रहा है यह मुझे ऐसे क्यों गूर रहा है कौन हो तुम मैं कुशल का अंकल हूँ सुबो मेरी बेटी है तो मेरे ससुर हुए तैंक यू से असली चेक मिलता है मामा जा बात करना मुझे देगा क्या देगा मामा जाओ तो जाओ न मामा जाओ ना नमस्कार सर आपके दोनों पोतों को बहुत समहाल के रखा है सर और इतने लोगों को पालने के लिए बहुत पैसा लगता है सर तो थोड़ा सा कुछ हमारे नाम पे भी कर दो सर सर बहुत दिलदार है ये लो चेक फिर से बेरर चेक झाओ झाओ